Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको टॉपिक मार्गी संगीत के बारे में समझाने जा रही हूँ। प्राचीन काल में मोक्ष प्राप्त करने के लिए जिस संगीत को गाया बजाया जाता था उसे मार्गी संगीत या गांधर्व संगीत कहते थे। मार्गी संगीत की रचना स्वयं ब्रह्मा जी ने की थी, अतः इसे ईश्वर निर्मित माना जाता है। माना जाता है कि सबसे पहले ब्रह्मा जी ने मार्गी संगीत की शिक्षा भरत को दी। मार्गी संगीत में गंधर्व लोग बहुत निपुण होते थे, इसलिए मार्गी संगीत को गांधर्व संगीत भी कहा गया। वर्तमान युग में मार्गी संगीत का कोई स्वरूप नहीं मिलता, तो कह सकते हैं कि मार्गी संगीत गांधर्व लोगों के साथ ही चला गया। मार्गी संगीत या गांधर्व संगीत पद्धति में कठोर नियमों का पालन करना पड़ता था। मार्गी संगीत मोक्ष प्राप्ति का साधन था। इसमें शब्दों की प्रधानता होती थी और कोई भी परिवर्तन नहीं होता था। मार्गी संगीत का प्रयोग आध्यात्मिक उत्सवों के समय किया जाता था। इसका अब कोई स्वरूप प्राप्त नहीं होता। तो इस प्रकार मैंने आपको समझाया मार्गी संगीत। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Subscribe कीजिए। धन्यवाद।